Good afternoon everyone, welcome to 247 के teachers adda चैनल पर आप सभी का स्वागत है और मैं सोलंकी आपके साथ लाइव जुड़ चुका हूं आपके आज के सेशन में। तो भाई आज हम नया टॉपिक शुरू करेंगे, जैसे आपको मैंने बताया था कि भाई आज आपका नया टॉपिक शुरू होगा, ठीक है। और टॉपिक है हमारा, आप देख रहे हो, फूड, ठीक है। यानी फूड की हम लोग थ्योरी भी कवर करेंगे और इसके बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं उन पर भी बात करेंगे। एक मिनट, आपको शायद आवाज़ नहीं आ रही होगी, अभी चेक करिएगा, अभी आवाज़ आ रही है बेटा? यस, अभी वॉइस क्लियर आ रही है? Good afternoon. यहाँ पर आपका तकसीन, आशीष, श्वेता, अशोक कुमार, शिखा चौबे, सुदीप्ता, आशीष, सोनिया, ठीक है, यतेंद्र, सब जो जुड़ते जा रहे बच्चे भाई, सारे जुड़ जाओ, फटाफट से आ जाओ और हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखो आप देख रहे हो भाई यहाँ पर आपका, मैंने आपका ctet और भाई यूपी टेट दोनों ही एग्जाम को हम यहाँ पर तैयार कराएंगे, ठीक है। ctet का हमारा जो हम लोग प्रॉपर जो सिलेबस कवर कर रहे हैं, ठीक है, वो आपके टॉपिक ऐसे हैं जो दोनों में आते हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन हम लोग ctet की थीम्स को पहले सब कंप्लीटली कवर करेंगे। पहला टॉपिक हमने कवर किया था सर, आपके पहली थीम परिवार और मित्र हमने कवर किया है। उसके अंदर आपका जो पार्ट था आपका प्लांट्स का या फिर एनिमल्स का या फिर रिलेशन, रिलेशनशिप का, वो हमने कंप्लीट कर लिया है। तो I hope जो बच्चे ऐसे हैं, जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं हमारे साथ, वो एक बार ज़रूर हमारी जो पुरानी वीडियोस हैं, हमारी प्रॉपर Playlist बनी हुई है, उस Playlist के माध्यम से आप पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो भाई यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये आपके लिए बहुत ही प्यारा एक हमने लाइन लिखी है सर कि भाई बिना लक्ष्य के जीवन, बिना पता लिखे लिफाफे के समान होता है जो कभी कहीं नहीं पहुंचता, है ना सर। ये आप जानते हो कि भाई अगर किसी भी लेटर पर अगर आप कोई भी एड्रेस नहीं डालते हैं सर, तो उसका कोई भी प्रॉपर जब एड्रेस नहीं होगा तो वो उसका कोई ठिकाना नहीं है कहाँ पहुंचेगा वो, समझ रहे हैं आप। तो भाई आप लोगों को अपना गोल डिसाइड करना होगा अगर आपको पहुंचना है तो, ठीक है। अगर आपको पहुंचना है कि सर हाँ मेरे को जो है ये मेरा डेस्टिनेशन है जिससे कि मैं अपना ctet क्वालिफाई करने के बाद, मैं अपना यूपी टेट क्वालिफाई करने के बाद, है ना, और मेरे को इन यहाँ यहाँ पर मेरे को गवर्नमेंट जॉब, मैं गवर्नमेंट टीचर बन सकता हूँ, तो सब वो आपको अपना डिफाइन करना पड़ेगा, उसी अकॉर्डिंग तैयारी करनी पड़ेगी। Pooja Chandra ji, good afternoon sir, very nice class sir, okay. Ashok ji धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। तो भाई सारे बच्चे सेशन को शेयर करें यार बेबी, और लाइक करें फटाफट से सेशन को। भाई आप सारे बच्चे लाइक और शेयर कर दें। 500 बच्चों प्लस होते ही हम लोग यहाँ पर क्लास शुरू कर देंगे, अपना ध्यान रखिएगा 500 प्लस होने पर, ठीक है। जल्दी से आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए ओके प्रीति गौतम जी धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ठीक है। चलिए देखते हैं सर आगे। तो भाई ये आपका टीचिंग महापैक है, I hope अगर आपने नहीं लिया है तो भाई परचेज कर लो यार, ठीक है। कल भी दिख रहा था सर मैं, कल भी इसी कोड से किसी बच्चे ने परचेज नहीं किया। अगर आप परचेज कर रहे हो भाई तो कोड लगाना ना भूलें, Y one eight four, seventy seven percent का ऑफ है। फ़ायदा इसमें यह है सर आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, लाइव क्लासेस भी। लाइव क्लासेस में देखो ctet भी मिलेगा इसमें आपको और यूपी टेट भी है, इसमें सब कुछ इंक्लूड है। K V S, N V S, paper one, paper two ये भी है सर इसमें, पेपर वन पेपर टू आपका, या यहाँ आपका पेपर वन पेपर टू, ये सब कुछ आपका टीचिंग महापैक में इंक्लूड है। और कॉस्ट सर आपकी कितनी है, अराउंड थ्री थाउजेंड रुपीज़। अगर आप कोड लगा करके इसे परचेज करोगे आप तो भाई थ्री थाउजेंड। पेडल, हाँ पटेल सजल कह रहे हैं सर हमने परचेज कर लिया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। परचेज कर लिया है तो भाई कितने लगाया था वाई वन एट फोर कोड बताओ। अगर जिसने परचेज नहीं किया है तो बेटा वाई वन एट फोर कोड लगाइएगा, मुझे बता देना कि सर हाँ हमने वाई वन एट फोर का कोड लगाया था, हमने आपके कोड से परचेज किया है, ठीक है, खुशी मिलेगी भाई, ठीक है। ओके कुमारी प्राइस प्रीति कह रही हैं, ओके। कैसे परचेज करना है अंकित बेटा बता दूं मैं, परचेज करने के लिए आपको अड्डा टू फोर सेवन, ठीक है, अड्डा टू फोर सेवन का जो ऐप है वो डाउनलोड कर लो आप, ठीक है, वहाँ से इसे आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> मोनिका होते हैं कुछ लोग आते डिसलाइक कर देते हैं, उन्होंने देखा भी नहीं क्या हुआ क्या नहीं पढ़ाएंगे सर, ठीक है। नीलम कैसे लेनी है, देखो भाई फिर भी कोई डाउट रहता है किसी बच्चे को सर कैसे लेना है, ठीक है, तो मुझे बता देना, मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से लेना है। मेरे को यहाँ पर मेरे से संपर्क कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। गुड आफ्टरनून राजा राय, पूजा शाह, हम भी परचेज कर लिए हैं, वेरी गुड, बट कॉस्टली है सर। ओके ओके यार देखो कॉस्टली देखना बेटा आप लोग तो पता है आपको ढाई सौ रुपये पर मंथ आ रहा है ये आपका, ठीक है, एवरी मंथ केवल ढाई सौ रुपये देना है। मुश्किल से आप देखोगे अगर तो बहुत कॉस्ट कम है वैसे तो, पर हो सकता है आपको नहीं मिला। हाँ भाई कल की पीडीएफ मिल, आपको मिल गई होगी शायद, ठीक है, कल का पीडीएफ मिल गया होगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये हमारा यूपी टेट का बैच शुरू हुआ भाई आपका, ठीक है। पेपर फर्स्ट जो है यूपी टेट का, जो बच्चे परचेज करना चाहें, ये नया शुरू हो रहा है आपका ग्यारह अक्टूबर से, ध्यान रखिएगा ग्यारह अक्टूबर से नया बैच शुरू हो रहा है। आप चाहें तो इसको परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको सी डी पी आशीष सर पढ़ा रहे हैं, ई वी एस में पढ़ाऊँगा, खान सर आपको इंग्लिश पढ़ाएंगे, हिंदी और आपका मैथ, ठीक है। ये पेपर फर्स्ट होगा आपका, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं यूपी टेट के लिए, जो बच्चे यूपी टेट को प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है।
बेटा क्लास चलेगी आपकी one and half month, one and half, डेढ़ घंटे क्लास चलेगी, टेंशन मत लो आप। पूरा क्वेश्चन कराऊंगा और प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा, बस जोरदार तरीके से सेशन को लाइक कर दो भाई। कहाँ से मिलता है सर पीडीएफ? बेटा पीडीएफ आपको वाईटी जो हमारा टेलीग्राम है, सॉरी आपका जो वाईटी सेशन होता है वहाँ से मिलता है और टेलीग्राम से मिल जाता है। अब देखिए भाई स्टार्ट करते हैं, टॉपिक आपका ये रहा, भोजन क्या है, ठीक है। फूड की बात करेंगे, सबसे पहले हम थोड़ा सा थ्योरी समझेंगे, बेसिक पॉइंट इसके, फिर हम लोग इसके क्वेश्चंस में आ जाएंगे तुरंत, ठीक है। समझ में आ गया रंजीत कुमार जी, समझ में आ गया बेटा? नमस्ते सर, आपका सर ढाई सौ प्लस टू हंड्रेड नेक पैक, हाँ बिल्कुल कह सकते हो आप। तिवारी सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, हाँ बिल्कुल नेहा जी, तिवारी सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मैथ पढ़ाते हैं, गजब का मैथ है उनके पास, ठीक है। मिंटू पीडीएफ आपको मिल जाएगा बेटा, बता दूंगा कि कहाँ से मिलेगा, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया भी था पीडीएफ कैसे मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए सर, चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं सर। तो यहाँ पे देखिए भोजन क्या होता है भाई। तो देखो सबसे पहले हम बात करें सर फूड की, तो हम भी जानते हैं कि भाई सभी जीवों को, जितने भी आप हो या मैं हूँ या कोई भी जीव जंतु जितने भी हैं, सबको जिंदा रहने के लिए भोजन की, किसकी सर, भोजन की आवश्यकता होती है या ऊर्जा की आवश्यकता होती है सर? बिल्कुल ऊर्जा की आवश्यकता होती है सर, एनर्जी की आवश्यकता होती है, ठीक है। और वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है सर? हमें वो एनर्जी भोजन से मिलती है। ध्यान से समझिएगा पॉइंट को, एक एक चीज़ ध्यान से समझना है। और मैं बिल्कुल ध्यान रखना पड़ा, जीरो लेवल से पढ़ाऊंगा। जो बच्चे भी हमारे ज़्यादा बुद्धिमान हो, ठीक है, वो थोड़ा सा वेट कर लें, जीरो से हम लोग हीरो बनाएंगे, ठीक है। आराम से पढ़ेंगे, चलिए कॉन्सेप्ट समझेंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। जब बेसिक समझ जाएंगे फिर तो हम लोग उड़ा देंगे भाई साहब, ध्यान रखिएगा। तो मेरा पॉइंट ये है यहाँ समझाने का आप लोगों को। सर मेरा उन्नीस सौ लगा है आपके कोड लगाने से। ओके ओके सुषमा जी, ठीक है, okay. Glam with Neha, class बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया। साइंस भी पढ़ाया करो सर, सेवन वाली क्लास शाम को। कोई नहीं काव्या शर्मा, ठीक है सर पढ़ा रहे हैं, पढ़ा, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बेटा मैंने ये कहा कि आपको क्या मिलता है, एनर्जी मिलती है सर। और ये आपको अगर जीवों को ऊर्जा नहीं मिलेगी सर तो उनकी मृत्यु हो जाएगी, यानी कि सर वो डेड हो जाएंगे। ये हम भी जानते हैं सर। देखो आप किसी दिन भाई खाना मत खाइए, आप सुबह सुबह खाना मत खाओ और फिर आप ऑफिस आ जाओ, या आप स्कूल चले जाए या कोचिंग चले जाइए आप, भाई साहब पूरा दिमाग ख़राब रहता है पूरे दिन। मतलब खाना खाने के बाद ही दिमाग काम करता है, ये भी रियलिटी है। तो भाई आप लोगों से भी विनती है, जो बच्चे ऐसे हैं जो टीचर हमारे यहाँ जॉब करते हैं, टीचिंग करते हैं, जाते होंगे स्कूल आप, है ना, और खाना खा के मत जाओ। या फिर जैसे मान लो सपोज करो कि आपका फास्ट हो, उस दिन पता नहीं भूख कहाँ से लगाती है भाई साहब, पहले से भूख लगना शुरू हो जाती है। वैसे आप ले दो बजे तक ना खाओ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिस दिन फास्ट होगा ना उस दिन तो जानबूझ के भूख लगती है भाई साहब। तो सभी जीवों को ऊर्जा उनको भोजन से मिलती है, यानी कि भोजन आपका जो है ऐसा एक पदार्थ है जो जीवों को ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक है। और पृथ्वी पर पौधे जो होते हैं सर, पौधे ध्यान रखना भोजन का निर्माण करते हैं, ठीक है। ये रहा भोजन का निर्माण करने वाले कौन है सर?
ठीक है। मैसेज नहीं देख रहे हैं सर, बेटा अभी मुझे पढ़ाने दो पहले रोहित, मैसेज बाद में देखूंगा। देखो यार दो चीज़ हो सकती हैं, या तो सबके मैसेज देखूँ या पढ़ाऊँ पहले, तो पहले पढ़ाता हूँ, ठीक है। पढ़ाने के बाद में फिर मैं आपके मैं जैसी टाइम मिलेगा आपके मैसेज भी देखूंगा, कमेंट भी देखूंगा, ठीक है। बेटा बिल्कुल इस यूट्यूब के माध्यम से ही हमारा सारा सिलेबस कंप्लीट होगा, ध्यान मत रखिएगा इस बात का। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, ईवीएस का सेशन आप यूट्यूब से ले लो बेटा, ठीक है, आपको पेड बैच लेने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। कहीं से मत पढ़ो, बस यहाँ से पढ़ते रहो आप लोग डेली बेसिस पर। और अब सीक्वेंस चलता रहेगा। देखो आपने कल क्लास हमारी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, आज फोर्थ चल रही है। अब मैंने क्या कर दिया, क्लासेस का सीक्वेंस लगा दिया है, फोर्थ फाइव सिक्स सेवन एट सेवन ऐसे चलेगी। तो यानी कि आप लोगों को बस करना क्या है, सीक्वेंस देखना है और सीक्वेंस के बेसिस पर आप क्लासेस को क्या करते जाओगे, देखते जाओगे, ठीक है। समझ में आ गया, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी जीवों को अगर देखा जाए बेटा प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से भोजन कहाँ से मिलता है भाई, प्लांट से ही मिलता है। देखोगे आप तो डायरेक्टली या indirectly we are getting the food from the plants, ठीक है। और उसमें देखेंगे सर तो भोजन हमें किस जीवों से किस तरह से मिलता है ये देख लेते हैं। भाई आप ये बताओ मुझे जरा ध्यान से समझिए कि आप जब खाना खाते हो, ठीक है, तो भाई प्लांट्स पे कैसे मिलता है। अब देखो मैं बताता हूँ आपको, आगे बढ़ता हूँ जरा एक साइड पर। ये देखिए भाई, ये भाई आ गई आपकी स्पेशल थाली, है ना। आप देखोगे सर इसमें कि आलू की सब्जी है, दाल है, चावल है, ठीक है। भाई आलू क्या है, एक प्लांट है, तने से मिलता है हमें, आलू तना है ना भाई। प्लांट में आलू क्या होता है, स्टेम होता है, है ना। दाल है इसमें, दाल भी किससे मिलती है सर हमें, प्लांट से, पौधों से मिलती है। गोभी है, गोभी किससे मिलती है, पौधों से मिलती है, है ना। चावल है इसके अंदर, चावल भी कहाँ से मिलता है भाई हमें, पौधों से मिलता है। रोटी रखी हुई है, ये भी सर किससे मिलती है, गेहूं से मिलती है। गेहूं भी क्या है आपका, प्लांट से मिलता है। आप देखो इसमें सलाद भी है, प्याज है, टमाटर है, है ना, धनिया की चटनी भी है, छोले भी हैं भाई। यानी कि आप देखोगे जितने भी आइटम आपको यहाँ पे दिख रहे हैं सब किससे मिल रहे हैं भाई हमें, प्लांट से, है ना। अब ऐसा नहीं जीवों से भी प्राप्त नहीं होता, बिल्कुल होता है, लेकिन मैंने क्या कहा कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमें भोजन कहाँ से मिलता है। हाँ हाँ देखो कुछ लोगों के तो भाई जी पानी, मुंह में पानी आ गया, है ना। <laughs> ठीक है भाई, टाइम भी हो गया लंच का, है ना, खाने खाने का टाइम भी हो रहा होगा। तो भाई आज जो है यहाँ पर बैठ के सभी लोग खा लीजिएगा, लेकिन कहीं जाइएगा मत। सर प्लीज़ सर आप बता दीजिए फर्स्ट एंड सेकंड दोनों निकल गया। पेपर पढ़ा रहे हैं क्या बेटा? ध्यान रखना ईवीएस जो होता है पेपर फर्स्ट में आता है, ध्यान रखना सेकंड पेपर में ईवीएस नहीं आता। मैथ वालों के लिए साइंस आती है और एसएसटी वालों के लिए एसएसटी यानी कि ज्योग्राफी वगैरह सब आता है। तो पेपर फर्स्ट में ही आता है ईवीएस, इसलिए ईवीएस को जब पढ़ रहे जो बच्चे वो पेपर फर्स्ट वाले ही जो है प्रॉपर तरीके से देखें, यहाँ पर फर्स्ट क्लियर करना है आपको, ठीक है, समझ में आ गया। लेकिन सर मैं यहाँ ये देख रहा हूँ कि भाई लाइक नहीं किया यार लोगों ने अभी तक, 600 बच्चे लाइव हैं यहाँ पर लेकिन लाइक नहीं है भाई। सारे सारे बच्चे फटाफट से सेशन को भाई लाइक कर दो पहले, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, जल्दी से फटाफट से।
ये आगे देखते हैं। तो भाई आप देखो जरा कि जो भोजन है हमें जो मिलता है, ठीक है, वो कैसे मिल रहा है, मैं बता देता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे दिखा देता हूँ जरा एक बार, ठीक है। आ, हाँ हाँ, ये तो क्वेश्चन ही आ गए सीधे। चलो अभी आगे मैं बताऊंगा इसमें कि कैसे भोजन मिलता है आपको। देखो भाई, शाकाहारी पौधों से आपको जो भोजन मिलता है वो कैसे मिलता है वो बताएंगे हम। देखो भाई, वे जीव जो केवल पौधों को या पौधों से किसी भागों को खाते हैं वो कौन से होते हैं आपके सर? शाकाहारी होते हैं। यानी कि हम देखें सर तो कई तरीके से हम डिवाइड करते हैं, शाकाहारी, मांसाहारी, यानी कि वेजिटेरियन, यानी कि हर्बीवोरस, ऑमनीवोरस, या फिर आपके कई तरीके से डिवाइड कर लेते हो आप। तो उसमें अब जो शाकाहारी होते हैं जीव, यानी कि जो आपके हर्बीवोरस होते हैं, वो क्या करते हैं सर? जो केवल आपके पौधे या पौधे किसी भाग को खाते हैं। हो सकता है कि वो जैसे गोभी है, गोभी फूल होता है, बंद गोभी होती है, ठीक है, ये जो आपके पार्ट हैं, ठीक है, वो सारे के सारे क्या हैं सर आपके? वो जीव होते हैं जो मांस नहीं खाते, पेड़ पौधों पर ही अपना पूरा भोजन डिपेंड होता है। इसमें आपकी गाय होती है सर, गाय देखा होगा भाई, गाय घास खाती है, भूसा खाती है, है ना, समझ रहे हो आप। गाय में गाय है, भैंस होती है हमारी, ठीक है, वो सब क्या होती हैं, बैल हो गया, हिरण हो गया, बकरी हो गई, हाथी हो गया, ये सब क्या है भाई आपके ऐसे एनिमल्स हैं जो क्या होते हैं भाई, शाकाहारी हैं। समझ में आ रहा है पॉइंट भाई? अगर समझ में आ रहा हो तो सेशन को भाई फटाफट से लाइक और शेयर कर दो सर, जल्दी से सेशन को लाइक एंड शेयर कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। ईवीएस, ठीक है, by Solanki sir, आपको पढ़ा रहे हैं कौन? ईवीएस, ठीक है, सोलंकी सर, ये ध्यान से समझिएगा इसको, ठीक है। और हाँ, यहाँ पे देखो लिख भी दिया किसी ने टेलीग्राम आईडी यहाँ पे EVS by Solanki sir, comment देख लो भाई सारे बच्चे यहाँ पे एक बार, ठीक है। आगे बढ़ें सर, तो ये है आपका यहाँ पर शाकाहारी। दूसरा सर आप देख सकते हो यहाँ पर जिराफ है, ठीक है, आपकी गाय है, घोड़ा है, भैंस है, ठीक है, ये सारे आपके हाथी है, हिरन है, ये सारे कैसे हैं भाई आपके शाकाहारी जीवों के नाम में आते हैं, ठीक है। सारे के सारे कैसे होंगे सर? शाकाहारी। जल्दी भाई आगे बढ़ते हैं जरा, ठीक है। दूसरे सर आते हैं आपके मांसाहारी, नॉन वेजिटेरियन, यानी कि इसको हम लोग आपका <clears throat> मांसाहारी जो आपके कैसे होते हैं, नॉन वेजिटेरियन तो नहीं कहते सर, ठीक है, बहुत से लोग इनको कई नाम से दे सकते हैं। तो सर वे जानवर, ठीक है, कौन से जो मांस खाते हैं सर, ठीक है, क्या कहलाएंगे आपके? मांसाहारी जीव कहलाते हैं। और इसमें आप देखोगे सर तो शेर है, बाघ है, आपका शेर यानी कि टाइगर हो गया, लोमड़ी है, तेंदुआ, मेंढक, छिपकली, ये चील, ये सब किसमें आते हैं सर? मांसाहारी में आते हैं, ठीक है। इसके बाद देखोगे आप तो ये रहे आपके यहाँ पे देख सकते हो आप नॉन वेज आपके कार्निवोरस, ठीक है, यानी कि कार्निवोरस एनिमल्स ऐसे होते हैं सर जिसमें आपका लॉइन हो गया, टाइगर हो गया, लोम आपका चील है, ठीक है, ये सारे जीव किस में आते हैं भाई? मांसाहारी में आते हैं। राधे राधे सर, बिल्कुल राधे राधे भाई। मैं तो वेजिटेरियन हूँ, सोनाली कह रही हैं। देखो यार डिपेंड करता है, वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यार बताऊँ आप लोगों को कि वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन वाले जो कैसे बंदे बनते हैं, ठीक है। क्या कह रहे हो भाई, क्वेश्चन क्या है आपका? मैं गुस्सा मत हो यार, देखो गुस्सा मत हुआ करो यार आप लोग, है ना। गुस्सा दिखा देते हो, लाल लाल इमोटिकॉन दिखा के तो हम खुद डर जाते हैं यार, है ना। गुस्सा नहीं होना है, आराम से आपकी कमेंट देखूंगा तो आपको रिप्लाई भी दूंगा, टेंशन मत लो आप। और देखो भाई टाइम हम लोग जो है, हमारे पास टाइम कम है, ये समझिए आप, टाइम कम है, इसलिए मैंने यहाँ पर आप लोगों को पढ़ाने के लिए प्रॉपर स्लाइड बना रखी है, जिससे कि आप लोगों को ये पीडीएफ में प्रोवाइड करके आप आसानी से अपने घर पर बाद में नोट्स बना सकें, ठीक है। होता है क्या, लिखने में सर टाइम बहुत ख़राब हो जाता है और इतना टाइम नहीं है हमारे पास कि हम यहाँ पर एक एक लाइन पर चीज़ लिख पाएँ। समझ रहे हैं आप, समझ रहे हो आप? जीवा खातून इंग्लिश नहीं होगा क्या? हाँ हर्बीवोरस, ठीक है। Everyone like and share, Shivani, बिल्कुल यही चीज़ यार, ये सपोर्ट करो बेटा, आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत है यार हमें, ठीक है। अभी भी सर देख रहे हो आप लोगों के सारे बच्चों ने सेशन को भी लाइक भी नहीं किया है, डेढ़ सौ बच्चों ने लाइक नहीं किया, सोचिए जरा आप। और केवल देखो कमेंट कितने कर रहे हैं, ओनली ट्वेंटी टू। यूट्यूब जो हमें बता रहा है वो कह रहा है सर कि अभी आपके शो पर केवल ट्वेंटी लोग, ट्वेंटी बच्चों ने कमेंट किए हैं, यानी बाकी बच्चे कमेंट ही नहीं कर रहे हैं भाई, हैं कोई दिक्कत है क्या? बस कमेंट करो, सेशन को लाइक करो, शेयर करो बेटा। एक एक चीज़ समझाऊंगा आप लोगों को। तो भाई सर्वाहारी को ऑमनीवोरस कौन से होते हैं भाई? वे जीव जो शाकाहारी भी होते हैं और मांसाहारी भी, मतलब सब कुछ खा जाएंगे सर। पेड़ पौधे हों वो भी चलेंगे, जीव जंतु हों वो भी खाएंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे सर। कौन कहलाएगा? सर्वाहारी, यानी कि ओमनीवोरस। इसमें आपका सबसे टॉप पर कौन होता है? मनुष्य। मनुष्य भाई साहब आपका दोनों होता है, वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन, है ना। वो आपका पेड़ पौधों को भी खाता है और भाई साहब इनमें से कोई अगर और मिल जाए तो उसको भी, ठीक है। अब भैंस क्या है आपकी? शाकाहारी है सर, हर्बीवोरस। कार्निवोरस में आपका कौन आ गया? लॉयन आ गया, टाइगर आ गया। सर्वाहारी में आपका जो है मनुष्य आ जाएगा या ये जानवर भी आ जाएगा, ठीक है सर। बिल्कुल बिल्कुल सर, यूपी टेट में पेडागॉजी कराना बिल्कुल कराएंगे भाई। पेडागॉजी को मैंने पहले कह दिया है कि मैं आप लोगों को हर क्लास में क्वेश्चन देता रहूंगा और फिर हम बाद में प्रॉपर तरीके से समझाएंगे भी उसको, बिल्कुल टेंशन मत लो। सर जी जैसा इंग्लिश की क्लास नहीं यार, आपकी कमेंट निकल जाती है बेटा, ध्यान रखना, कमेंट पढ़ते ही निकल जाती है, ठीक है। Good afternoon Jolly, good afternoon बेटा। सर ईवीएस का सिलेबस कब तक होगा? बेटा ध्यान रखना, ईवीएस का सिलेबस मैं ध्यान रखना आपके एग्जाम से दस दिन पहले ख़त्म करा दूंगा, ये ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम से दस दिन पहले ख़त्म हो जाएगा। लेकिन बस आप लोग सपोर्ट और प्यार पूरा देते रहिए अपना लोग। सेशन को जल्दी से लाइक करें और शेयर करें बेटा यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा। अब देखो भाई पहला क्वेश्चन आपका बनता है यहाँ पर, तने के रूप में प्रयोग किन सब्जियों को हम अपने भोजन के रूप में करते हैं sir? Which vegetable do we use the stems in our food, ठीक है। तो भाई आंसर क्या बनेगा? आलू है, अरबी है, प्याज है, या पत्ता गोभी है, या फिर पालक, मेथी, धनिया, ठीक है।
तने के रूप में बताना है आपको सर। तो हमने पहले ही देखा था भाई अरबी भी क्या है, एक तना है, और आलू भी क्या है, तना है, और प्याज भी। तो सर आंसर क्या बन जाएगा आपका यहाँ पर भाई, सीधा आंसर लगाएंगे फटाफट से हम लोग, option A is the right answer. ठीक है, समझ में आया पॉइंट? क्या आंसर बन जाएगा भाई आपका यहाँ पर, ए बन जाएगा। यूपी टेट की सेकंड पेपर की क्लास नहीं चलेगी क्या भाई? यूपी टेट की सेकंड पेपर की क्लास चल तो रही है, किसने मना किया ये बताओ यार। मैथ आपका सुबह सर ले ही रहे हैं, वो पेपर फर्स्ट पेपर दोनों ही करा रहे हैं, साइंस आपकी शाम को हो ही रही है, है ना। एसएसटी जो है आपके नवनीत सर ले ही रहे हैं आपको शाम को, हर क्लास चल रही है बेटा, देखो एक बार चैनल को प्रॉपर तरीके से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखो भाई, पौधे के खाए जाने वाले भाग, जो मैं आपसे कह रहा था कि पौधों से हम लोग कौन-कौन से पार्ट को खाते हैं, कौन-कौन से भाग हम लोग खा सकते हैं सर। तो तने की बात करता हूं मैं सर, इसमें इस टाइम जो होता है पौधों का, उसमें आलू आता है, प्याज आता है, लहसुन है, अदरक है, हल्दी है, ये सारे पार्ट हम पौधों के तने के रूप में खाते हैं। ध्यान से समझिएगा बेटा पॉइंट, ध्यान से समझना है कि हम पौधों के तने वाले पार्ट जो हैं ये सारे पार्ट आपके तने के रूप में खाते हैं। जड़ के रूप में अगर बात करें सर हम लोग तो गाजर खाते हैं, मूली खाते हैं, सलजम खाते हैं, शकरकंद खाते हैं, चुकंदर खाते हैं, ये सारे हम जड़ें खाते हैं सर, ठीक है। अगर नहीं पता है आपको आज से पहले तो भाई अब समझ लो, कोई दिक्कत नहीं है। हम पढ़ क्या रहे हैं बेटा, पर्यावरण, ईवीएस, एनवायरमेंटल, और हम जानते हैं कि क्या होता है एनवायरमेंटल, जो हमारे आसपास चारों ओर जो चीज़ें हमें मिलती हैं जिनका हमारा डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्या है, इंटर रिलेशन है किसी न किसी के साथ, तो उस बेसिस पे देखा जाए तो भाई हम जड़ें खाते हैं, पत्ते भी खाते हैं भाई हम लोग, ठीक है, पालक के पत्ते खाते हो आप, ठीक है, बंद गोभी पत्ता है आपका, सरसों के पत्ते, बथुआ खाते हो भाई आप, खेतों में देखा है गेहूं के खेतों में बथुआ होता है, एक कहावत भी सुनी होगी आप लोगों ने, पर वो खरतुआ होता है, वो तो खरतुआ अलग है, बथुआ अलग है। हाँ खरतुआ होता है, कहते हैं ना गेहूं के साथ खरतुआ पानी लग जाता है, तो गेहूं के साथ बथुआ में भी पानी लगता है भाई आपका यहाँ पर। मेथी सुनाई होगा, मेथी पराठे मेथी खूब खाए होंगे आप लोगों ने। मूली, मूली के पत्ते भी बहुत खाए हैं, भुजिया खाते हैं भाई, मुझे बहुत फेवरेट है मूली की भुजिया जो होती है ना, ठीक है, मुझे बड़ी फेवरेट है भाई आपकी। और चने के पत्ते भी खाते हैं भाई आप, है ना। तो भाई ये पत्ते के रूप में आप लोग खाते नहीं खाते हैं भाई, हैं खाते हो भाई? देखो बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक चल रहा है यार, देखो ईवीएस में पढ़नी है, मैं फिर कह रहा हूँ प्रॉपर इंटरेस्ट के साथ पढ़नी है, चीज़ों को अपनी लाइफ से जोड़ करके अगर आप चीज़ें पढ़ना शुरू कर दोगे सर, तो मैं बता रहा हूँ दिमाग में बैठती है यहाँ पर सीधे। अगर किसी भी चीज़ को आप अपनी लाइफ से या अपने आप से जोड़ के देखोगे, कहीं ना कहीं उसका एक ऐसा माइंड में बना लोगे तो वो चीज़ आप दोबारा एक तो भूलोगे नहीं, प्लस समझने में बड़ी आसानी मिलती है। दिक्कत तब जब होती है जब हम लोग, या ये बताओ जिससे हमारा रिलेशन होता है, क्या उसे हम भूलते हैं कभी? क्यों भाई, रिलेशन किसी तरीके का हो भले ही, जिससे भी हमारा रिलेशन होता है उसे भूल पाते हैं क्या हम लोग? नहीं भूल पाते भाई, है ना। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि सारे बच्चे सेशन को भाई मेरे साथ एक बार जोरदार तरीके से लाइक एंड शेयर कर दो और महाकाल का जयकारा लगाएंगे, जय महाकाल। ठीक है बच्चों। तो दूसरा यहाँ पे ही हो गया, पत्ते हो गए भाई। अब देखो फूल की बात कर लो भाई, फूल में गुलाब, फूल गुलाब का सुना हुआ गाना है ना, फूल गोभी, ब्रोकली, भाई देखा है ब्रोकली आप लोगों ने? हाँ खाई होगी, मुझे टेस्टी नहीं लगती यार, लेकिन मैंने दो बार मंगा के देखी है, ठीक है। गोभी की तरह होती है, हरी होती है लेकिन ये है ना। सीताफल, इसे सीताफल भी बोल दिया गया सर, ठीक है। और चकनार, कचनार, ठीक है। बीज की बात करें सर हम लोग तो चना, चना खाते हैं भाई हम लोग, मक्का खाते हैं, चावल खाते हैं, गेहूं खाते हैं, मेथी खाते हैं, ये सारे भाई किस में आते हैं? बीज में आते हैं। अब फल में आ जाओ, सेब, केला, टमाटर, सीताफल, नाशपाती, आंवला, ये सारे आप फल के रूप में खाते हो। तो क्या नहीं खाते हैं भाई हम लोग, हैं? यानी कि पेड़ पौधों से हमारी ज़िंदगी टिकी हुई है, टिकी हुई है। अब तो मानोगे नहीं मानोगे? फूल गुलाब का सुगंध लीजिए, क्या बात है। बिल्कुल बेटा, मैं पीडीएफ टेलीग्राम पे भी डाल देता हूँ और वाईटी वाले हमारा लिंक है जहाँ पे आपका सेशन होता है, जहाँ आप कमेंट करते हो वहाँ पर भी आपको पीडीएफ का लिंक मिल जाता है। मैं दोनों डाल देता हूँ आपको इसीलिए, ठीक है। लेकिन बच्चों देखो भाई टाइम हो गया है, अगर अभी तक आपने सेशन को यार मतलब लाइक नहीं किया या शेयर नहीं किया है, है ना। देखो 600 बच्चे ने लाइक किया है, जबकि यहाँ पे लगभग 800 बच्चे देख रहे हैं हमें। तो भाई सबसे पहले सेशन को भाई लाइक करो, पसंद आ रहा है तो सारे बच्चे। फिर हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक क्लियर है बच्चों? यहाँ तक क्लियर है? सीताफल फूल भी बनता है उसका, ठीक है। हाँ ईवीएस सोलंकी भाई, ईवीएस टेलीग्राम जिसको चाहिए वो ले लो भाई, ठीक है। ईवीएस क्लास भाई सोलंकी से लिखा हुआ है। हाँ सर नहीं मिलता, मूली और पेट पत्ते भी होगा। हाँ ठीक है, मुझे बताओ पहले यहाँ तक क्लियर है? आगे बढ़े हम बच्चों, सारे देख लो भाई, कमेंट कर दो सर यहाँ तक क्लियर हो तो, ठीक है। जल्दी से सेशन को भाई लाइक एंड शेयर करें फटाफट से, जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। एक बार सर टीचिंग का महापैक वैलिडिटी वन ईयर है। देखो भाई आज शायद वैलिडिटी डबल वैलिडिटी का ऑफर निकल गया है, तो अभी आपकी वन ईयर की होगी। फिर भी कोई दिक्कत रहती है आपको टीचिंग के महापैक से अगर परचेस करना है आपको, तो भाई भाई आप डायरेक्टली संपर्क कर सकते हो मेरे साथ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ आगे बढ़ते हैं सर। ये देखो भाई, ये आलू हो गई, ये प्याज हो गई, अरबी हो गई भैया, ये तने थे आपका, है ना, ये तना है। और इसे आप लोग अरबी अभी सिर्फ इस समय तो अरबी चल रही है, अरबी आपने अभी भी खाई होगी, है ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर।
क्या बात है भाई, इस कमेंट को ज़रूर पढ़ेंगे यार हम। एक बच्चे ने बड़ी कमेंट, अच्छी कमेंट की है, फूल है गुलाब का सुगंध लीजिए। हाँ हाँ हाँ, कहाँ ये रही, फूल है गुलाब का सुगंध लीजिए और क्लास है सोलंकी सर और पढ़ के पास <laughs> कीजिए। क्या बात है, क्या बात है। ठीक है भाई, धन्यवाद। ये हमारे चंदन राज जी हैं। चलिए आगे जुड़ते हैं भाई नेक्स्ट क्लास पर। ठीक है, अब सर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतु भोजन के किन पर निर्भर करता है? उत्पादकों पर निर्भर करता है, उपभोक्ताओं पर, अपघटक पर, या फिर उत्पादक और उपभोक्ता दोनों पर। जंतु जो होता है भोजन के लिए किस पर निर्भर करते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। What do animal depend on the food for food. तो भाई आंसर क्या बनेगा आपका यहाँ पर, बताइए जल्दी से बच्चों फटाफट से। तो भाई यहाँ पे आंसर बन जाएगा option D is the right answer. उत्पादक और उपभोक्ता दोनों पर डिपेंड करता है भाई आपका जंतु, यानी कि पेड़ पौधे और जीव जंतु दोनों पर ही आपका डिपेंड करता है जब बात आती है जंतु की आती है तो। ये देखिए भाई आप, ठीक है, ये आपके कौन है, प्रोड्यूसर्स जो भोजन बनाते हैं, यानी कि पेड़ पौधे, है ना। पेड़ पौधे क्या करते हैं सर, भोजन बनाते हैं। ये आपके कंज्यूमर्स हो गए सर। अब इसमें प्राइमरी कंज्यूमर होंगे, इसमें आपके सेकेंडरी कंज्यूमर्स होंगे, इसमें आपके टेटरी होंगे, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, है ना, ये आपके, और ये आपके हो गए डिकम्पोजर्स, कवक हो गए, फंगाई हो गए, ये हमारे क्या होते हैं सर, डिकम्पोजर्स होते हैं, जो डेड बॉडी को आपके या जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनको क्या करते हैं सर, ठिकाने लगाते हैं। ठीक है, हाँ जी, गुड आफ्टरनून ज्योति कुमारी जी, धन्यवाद जुड़ने के लिए हमारे साथ, बहुत बहुत आप लोगों का। बेटा आप लोगों का सपोर्ट अभी अगर मिल जाएगा ना मेरे को, तो अभी आप लोग भाई सारे बच्चे लाइक एंड शेयर कर रहे हैं। बस क्लास पसंद आ रही हो, मज़ा आ रहा हो तो भाई लाइक एंड शेयर करें, अदरवाइज आपकी मर्जी है। आगे बढ़ते हैं सर हम लोग। ये देखिए भाई, अब यहाँ पर ये है आपका मनुष्य, है ना, इसी बकरी मिल जाए तो बकरी खा जाए, दो किलो मुर्गी मिल जाए मुर्गी भी खा जाए, है ना, और ये आपका पेड़ पौधे भी खा जाए, हैं, क्या नहीं खा सकता। ये है सूरज, इस सूरज से आपकी सीधी लाइट मिलती है इसको, प्लांट्स को, ये अपना प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं, है ना। क्या भाई, प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। और ये भाई साहब हैं, ये इनको भी, ये इसको भी कटक जाएं ये, क्यों भाई, सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं? कितने लोग भाई ऐसे हैं जिनको एनिमल लवर्स हैं, हैं जो एनिमल से बहुत प्यार करते हैं। अब ये बता देना कि खाने के मामले में प्यार करते हो या पालने के मामले में प्यार करते हो, कि ऐसा ना हो कि एनिमल लवर्स तो हैं लेकिन खत्म कहानी उनके विचारों की। मनुष्य को सर्वाहारी कहा जाता है भाई, है ना। Man is called the omnivorous because, क्यों कहा जाता है ये? क्योंकि पौधों से अपना भोजन प्राप्त करता है, बिल्कुल करता है। जीवों पर अपने भोजन के लिए आश्रित है, या फिर वह पौधों और जीवों दोनों उत्पादों को खाता है। तो बिल्कुल सही है सर, यहाँ पर सी वाला आंसर जो है क्या बन जाएगा भाई, मनुष्य के लिए बिल्कुल सही बनेगा सर। ठीक है, कहते हैं कि भाई मानव मनुष्य जो है इसके बाद दिमाग है, है ना, इसलिए इसने दिमाग से अपने अपने लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी बना रखी हैं कि भाई पर्यावरण का संतुलन खराब सबसे ज़्यादा कौन कर रहा है, मनुष्य। और इसको सही करने की जिम्मेदारी भी किसकी है, मनुष्य की ही है, है ना। तो आप समझ सकते हो कि क्या हालत है भगवान, कैसे बदल गया इंसान, है ना। सुना ही होगा आप लोगों ने, गाना बड़ा अच्छा गाना है। आगे बढ़ते हैं सर, आंसर सी बन गया हमारा यहाँ पर। तो भाई जानवरों के मुंह का आकार और दांतों की बनावट इस तरह की होती है जिससे कि वो आसानी से अपना भोजन प्राप्त कर सके। देखो ये तो क्लियर है, भगवान ने हर चीज़ को हर तरीके से एक ऐसा सिस्टम करने से बनाया है, ठीक है, कि वो उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को कर सकें। कहते हैं भाई मुझे एक बंदा मिला था, ठीक है, और वो था ठाकुर, ठाकुर साहब थे वो, ठीक है, और मुझसे बोले कि सर जो है ना भाई आपके दांतों को देखकर बता दिया कि तुम ठाकुर हो। कि भाई कैसे? कि भाई आप जो है आपके दांत हैं ना, वो पूर्वजों वाली वाली बात है, डीएनए वाला बात है कि होता है ना, दो दांत होते हैं जो मांस को चबाने के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। दांत आगे किसी से पूछना आप लोग, वो भी कहने से ये दांत जो आगे के होते हैं वो दांत मांस को काटने के लिए होते हैं। तो मतलब चेहरे की बनावट से मतलब कहने का मेरा ये है कि दांतों का बड़ा डिपेंड करता है। देखो अब देखो गाय के जो आगे के दांत होते हैं ना, छोटे होते हैं सर, जिससे वो आसानी से गाय भूसा को सूंघ कर क्या कर ले, पीछे की तरफ ले ले, और पीछे के दांत जो होते हैं बड़े होते हैं, चौड़े होते हैं, जिसको वो आसानी से चबा सके। देखा होगा वो क्या करती है, सुकड़ लेती है, पहले वो भोजन को भर लेती है गाय और भैंस, और फिर वो बाद में उसको क्या करते हैं, वो चबाते रहते हैं, ठीक है। सर जी दिख नहीं रहा है, क्या नहीं दिख रहा भाई? मैं नहीं दिख रहा हूँ या फिर स्लाइड नहीं दिख रही है, क्या नहीं दिख रहा बच्चों बताओ जरा। नाजमा हाशमी ने भाई लिंक शेयर कर दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो भाई यहाँ पर और बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर ये नीट के लिए क्लास है क्या? नहीं कविता जी, ये क्लास जो है आपकी बिल्कुल प्योरली ctet और यूपीटेट के लिए है, ध्यान रखिएगा। लेकिन सर मैं देख रहा हूँ बच्चे ने सेशन को अभी तक भाई लाइक और शेयर नहीं किया है। सारे बच्चे से सेशन को भाई लाइक और शेयर करते हैं फटाफट से, जिससे वो आसानी से चबा सके सर। अच्छा, कुत्ते हो गए, बिल्ली है, शेर है, बाघ आदि के दांत ऐसे होते हैं जिससे वो मांस को फाड़ और काट सके।
समझ रहे हो भाई? इसलिए वो क्या है, मांसाहारी भी होते हैं, तो उनके दांत भी ऐसे बनाए गए हैं, ठीक है, कि भैया वो आसानी से क्या कर सकें, फाट चाट काट कर सकें, ठीक है। नेहा सिंह धन्यवाद, क्लास अच्छी लग रही है इनको। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। कबूतर की चोंच एक ऐसी होती है सर जिससे वो दोनों को पीस सके, जो दाने होते हैं उनको पीसा जा सके, उसकी चोंच ऐसी होती है। ऐसे ही हार्नबिल की चोंच भी ऐसी होती है जिससे वो फल और कीड़े मकोड़े को खा सके सर, ठीक है। बगुला की चोंच जो है ऐसी होती है जिससे वह जमीन पर जो है पड़े कीड़े मकोड़ों को आदि को क्या कर सके, खा सके। देखा होगा आपने सर, एक तालाबों में पोखर में एक बतख होती है सर, है ना, उसकी चोंच देखो इतनी लंबी होती है, तुरंत सीधे पानी में जाती है, तुरंत ले जाती है भाई साहब अपने कीड़े मकोड़े को। मतलब उसकी चोंच ही इस तरह से बनाई गई है, ठीक है, कि भाई साहब वो आसानी से कीड़े मकोड़ों को खा सके। गिलहरी जो होती है, ये क्वेश्चन आया हुआ था गिलहरी के ऊपर भाई साहब, पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। गिलहरी कुछ ना कुछ क्या करती रहती है भाई, कुतरती रहती है, क्योंकि उसके दांत ना बढ़ सकें, उसके दांत ना बढ़े इसलिए वो क्या करती है, कुछ ना कुछ कुतरती रहती है सर, ये भी है, है ना। तो भाई गॉड बूम करे से बहुत अच्छा पढ़ाते हो भाई, धन्यवाद। देखो यार, हमारा केवल एक ही उद्देश्य है आप लोगों को बेटा समझाने का चीज़ों को कि ध्यान से पढ़ना है, और बहुत मुझे उनको पढ़ाना है जिनको ईवीएस नहीं आता है। जिनको ईवीएस आता है वो अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपना रिवीजन कर सकते हैं। लेकिन सर अगर मैंने पढ़ाया और यहाँ पर किसी बच्चों को समझ में नहीं आया तो मतलब नहीं है कोई, ठीक है। इसलिए हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे, थ्योरी भी कर रहे हैं, साथ ही साथ जो जो इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके ctet को लेकर के वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर कंप्लीट करा रहा हूँ, ठीक है। विभा कुमारी, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। अब देखिए भाई, ये हैं आपके शाकाहारी, है ना, मांसाहारी और सर्वाहारी। तो ये मैं आपको बता चुका हूँ कि आपके गाय है, बकरी है, भैंस है, ये सारे के सारे क्या हैं आपके शाकाहारी में आते हैं। और जितने भी आपके मांसाहारी में जो जंतु केवल मांस खाते हैं, जिसमें आपका शेर है, चीता है, मांसाहारी में आ जाएगा। और मनुष्य जो है वो किस में आ जाएगा आपका भाई, सर्वाहारी में आ जाएगा, क्योंकि सब कुछ खा सकता है। क्यों भाई, गलत कह रहे हैं सही कह रहे हैं बच्चों? मज़ा आ रहा है भाई क्लास में, मज़ा आ रहा है? अगर मज़ा आ रहा है तो भाई सबसे पहले सेशन को जल्दी से बच्चों, सेशन को भाई शेयर कर दो यार, है ना। लाइक एंड शेयर बनता है आप लोगों का भाई सपोर्ट, ठीक है। <coughs> आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, यहाँ तक क्लियर है सर? कमेंट में ज़्यादा टाइम निकल जाता है बेटा, निकलता है, क्या करें, करना पड़ता है, लेकिन टेंशन मत लो, दस दिन पहले आपका पेपर पूरा ख़त्म करा दूंगा, ईवीएस पूरी ख़त्म करा दूंगा, और तीस में से तीस नंबर लाएं आने हैं आपके, पक्के हैं ये तीस में से तीस नंबर। बस नोट्स बनाते रहना मेरे, मेरी क्लास के, बस बेटा आप लोग मेरी पीडीएफ लेकर के और अपनी हैंड राइटिंग में नोट्स बना लेना, ये आपसे मेरी रिक्वेस्ट है बस, ठीक है, आगे बढ़े सर, चलिए आगे बढ़ते हैं भैया। तिल चट्टे को उसके खाद्य पदार्थों के आधार पर किस श्रेणी में रखा गया है? यानी कि अगर हम बात करें कॉकरोच की, ठीक है, तो भाई तिलचट्टा कहते हैं उसको, उसको खाद्य पदार्थों के आधार पर किस श्रेणी में रखा गया है ये पूछा गया है यहाँ पर। ठीक है, तो भाई शाकाहारी है, मांसाहारी है, उत्पादक है या फिर सर्वाहारी है। तो भाई आपकी बात करें तिलचट्टे की तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर मेरे पास? जय महाकाल प्रीति उपाध्याय जी, ठीक है, ओके ओके सर, आगे बढ़ते हैं। तो आपका आंसर है सर्वाहारी में आता है सर आपका, ये भी सब कुछ खा लेता है भाई, सब कुछ, ये देख सकते हो भाई, है ना, देख के डर तो नहीं लग रहा? हाँ बिल्कुल देख लो भाई आपका, ठीक है, बाथरूम में वॉशरूम में मिल जाएंगे देखने को आपको ये, ठीक है। हाँ आगे बढ़ते हैं सर। इनमें से किसके द्वारा पर्यावरण के उद्देश्यों का अनुसरण नहीं होता? भैया पेडोलॉजी का क्वेश्चन है, एक प्यारा क्वेश्चन दिया हुआ है मैंने। इनमें से किसके द्वारा शिक्षण के उद्देश्यों का अनुसरण नहीं होता सर? तो भाई पहला है प्राकृतिक भिन्नता एवं उसके कारकों कारणों को बताना, दूसरा कहता है आधारभूत प्रत्ययों और सिद्धांतों को रटकर याद करना, करवाना, विद्यार्थियों में पर्यावरण के प्रति साकल्यवादी दृष्टिकोण का विकास करना, इनमें से कोई नहीं। देखो नोट पूछा है सर, तो नोट में तो सीधा सर रटकर याद करना ये हमेशा नेगेटिव होता है, रटकर याद करना हमेशा नेगेटिव होता है, आंख बंद करके आंसर लगा देना। तो आंसर क्या बन जाएगा भाई आपका यहाँ पर? B is the right answer. क्या आंसर आ रहा है भाई आपका? बी आ रहा है, फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पर्यावरण शिक्षण का महत्वपूर्ण है। पर्यावरण शिक्षण महत्वपूर्ण है क्यों? क्यों महत्वपूर्ण है भाई पर्यावरण शिक्षण? क्यों आपको ये बीएड में बीटीसी में एक सब्जेक्ट दिया होता है, भले ही पास स्कोर दिया हुआ है लेकिन दिया होता है, क्यों महत्वपूर्ण है ये? क्योंकि सर ये नागरिक चेतना को बढ़ाती है, या फिर यह पर्यावरण मानव क्रियाओं के अंतर संबंध को दर्शाती है, या फिर सर बच्चों में उनके प्रवेश के विषय में समझ विकसित करती है, या फिर उपरोक्त सभी। तो भाई यहाँ पर आंसर क्या बनेगा बेटा? देखता हूँ क्या आंसर लगाने बच्चे। तो भाई यहाँ पे आंसर बन जाएगा बेटा आपका डी, उपरोक्त सभी। D is the right answer, all of the above. क्या बन जाएगा भाई यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा। सर थोड़ी सी दम लगा दो भाई, आपके जितने भी फ्रेंड हैं, जितने भी दोस्त हैं, जितने भी आपके ग्रुप हैं, उन सब जगह सेशन को चला एक बार लास्ट बात कर रहा हूँ मैं, सेशन को भाई शेयर कर दो यार, जिससे कि हम यहाँ पर वन थाउजेंड क्रॉस कर दें आपके लिए। ठीक है, जल्दी से।
आगे बढ़ते हैं सर। यहाँ पर मृतजीवी जीवों को मृतजीवी इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो मृत होते हैं या मृत होने के पास होते हैं या मृत जीवों को खाते हैं या मृत जीवों के शरीर में रहते हैं। तो भाई मृतजीवी जीवों को हम क्यों कहते हैं भाई मृतजीवी? क्योंकि सर क्या होते हैं भाई ये मृत जीवों को खाते हैं, ये डेड बॉडीज को खाने वाले डिकम्पोजर्स जो होते हैं उनकी बात हो रही है भाई आपकी यहाँ पर। भाई देखा होगा दो तरीके से लोग क्या करते हैं, अलग अलग रिवाज के अनुसार, अलग अलग अपने धर्म के अनुसार कुछ लोग ज़मीन में दफनाते हैं, कुछ लोग जो है जलाते हैं, ठीक है। अब जब जब ज़मीन में दफनाते हो या देखोगे तो सर आपकी पूरी बॉडी दफना दी जाती है और आफ्टर सम टाइम वहाँ पर केवल हड्डी बचती है, कुछ नहीं बचता। तो क्या करते हैं भाई, डिकम्पोजर्स फिनिश, ठीक है, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं सर। तो भाई यहाँ पे देखो, जीव जो मरे हुए तथा सड़ रहे पदार्थों पर बढ़ते हैं और पोषण प्राप्त करते हैं अपना, क्या कहलाएंगे उन्हें हम लोग, मृतजीवी कहलाते हैं सर, है ना। देखो ये भी यार आपका पर्यावरण का एक संतुलन है, अगर ऐसा नहीं होता तो सोचो क्या होता, कहाँ जाती थी डेड बॉडीज, क्या होता है इनका। तो पूरा सिस्टम ऐसा बना रखा है कि भाई ठीक है, सबको ठिकाने वाले लगाने वाले लोग व्यवस्थित हैं, सबका सबको काम पता है कि इसको क्या करना है, ठीक है। इन जीवों को कवक या हम फंगाई कहते हैं और ये कवक या फंगाई जो होते हैं जीवाणु हवा में मौजूद रहते हैं सर। इस प्रकार की पोषण प्रणाली जो होती है जिनसे मृत जीव विघटित अपने पदार्थों को पोषण करते हैं, क्या कहलाती है सर वो, आपकी मृतजीवी पोषण प्रणाली कहलाती है, ठीक है। सर आप पेड प्लस क्यों नहीं लेते हो सर? नियासिंग पेड बैच लेता हूँ, क्यों नहीं लेता? ctet का हमने जो पेड बैच बनाया है सार्थक वाला बैच ctet का, उसमें क्लास मेरी चलती है, ठीक है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो बच्चों ज्वाइन कर लो यार, Y one eight four code use करिएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई दिक्कत आए ज्वाइन करने में मुझे बताओ, मैं बताऊंगा आपको कैसे ज्वाइन करना है। कोई दिक्कत आए आपको। सर मैं ये पूछ रहा, पूछ रहा था कि इस साल मेरा बीएड सेकेंड ईयर है तो एग्ज़ाम पाया, दे सकते हो भाई सेकेंड ईयर तो भी एग्ज़ाम दे सकते हैं आप, ठीक है। जल्दी देखें भाई फटाफट से, आप यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अब ये रहा भाई आपको देखो कवक फंगाई जो होते हैं इस तरीके के होते हैं, ठीक है। जल्दी बेटा, बिल्कुल निधि सचान जल्दी क्रॉस करो भाई, आपका पहले 900 क्रॉस करो जल्दी से फटाफट। अब आता है सर आपका मनुष्य के शरीर में ऊर्जा प्रमुख स्रोत क्या है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को बेटा ऐसा रटा दूंगा, ऐसा करा दूंगा कि भाई फूड से टॉपिक अगर आपका ctet का पेपर हो या यूपी टेट का हो, कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप छोड़ के नहीं आओगे यार, ठीक है। मेहनत करेंगे दोनों लोग मिलकर के, आप अपने लिए और मैं अपने लिए, क्योंकि हमारी भी मेहनत आपके लिए हो रही है, लेकिन उसमें भाई आप लोग जब नहीं आए हमारे पास तो हमारी मेहनत करने का फ़ायदा ही क्या हुआ यार, ठीक है।
यस, देखो यहाँ पर कुमारी रिया भी कह रही हैं हंड्रेड वाचिंग करो ब्रदर एंड सिस। भाई सारे भाई बहनों जल्दी से सेशन को भाई लाइक और शेयर कर दो, ठीक है। मज़ा तभी आएगा सर जब हमें लगेगा हाँ यार अब वन थाउजेंड प्लस बच्चा हो गया, ठीक है। तो भाई यहाँ पर देखते हैं क्या आंसर आता है भाई आपका। तो भाई ऊर्जा कहाँ से मिलती है? कार्बोहाइड्रेट से मिलती है सर। ऑप्शन सी क्या बनेगा? राइट आंसर है सर, देख लो भाई, है ना। चंद्रमा से नहीं मिलती है एनर्जी आपको, ठीक है, कहाँ से मिलती है? कार्बोहाइड्रेट। अब कार्बोहाइड्रेट क्या है भाई आपका? ये हमें ऊर्जा देता है, इट गिव्स अस एनर्जी। और भाई आपका गेहूं से मिलता है कार्बोहाइड्रेट, चावल से मिलता है, आलू से मिलता है, मक्का से मिलता है, केला से मिलता है, शकरकंद, गन्ना, ब्रेड, शक्कर आदि, इन सब से आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ठीक है। इन सबसे आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है। देखो भाई हम हमेशा सीखते रहते हैं बच्चों, ध्यान रखिएगा। आप लोग हमसे ज़्यादा होशियार हो, क्योंकि आप लोगों के पास पता है इस समय सीडी भी पढ़ रहे हैं आप, आप हिंदी पढ़ रहे हो, मैथ भी पढ़ रहे हो, है ना। हम यार क्या है, एक दो सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, ठीक है, ईवीएस पढ़ा रहे हैं, कंप्यूटर भी पढ़ा लेते हैं, बाकी तो भाई आज तो हमसे ज़्यादा भाई पढ़ना पड़ रहा है। तो आप हमसे ज़्यादा होशियार हैं, ध्यान रखना इस बात को, कभी भी अपने आप को कमज़ोर मत समझना, ठीक है, कि सर को बहुत कुछ आता है, सर को कुछ नहीं आता बेटा, सर को जो कुछ भी आता है बस आपके ही मेहरबानी से आता है, ठीक है। सर सुपर टेट प्राइमरी का बैच पेड, हाँ बिल्कुल बेटा वो भी लाइव होने वाला है, सुपर टेट का भी बैच है आपका, ठीक है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया उमेश यादव जी, बहुत अच्छी साड़ी लिखी है आपने। तो भाई ये देखिए भाई, ले लो भाई, कार्बोहाइड्रेट ले सकते हैं आप। मैंने आपके यहाँ पर आलू रख दिए हैं, शकरकंद है, गेहूं भी है, चावल भी है, मक्का भी है, है ना, गन्ना भी है, सारे वो आइटम रखे हुए हैं आपके सामने जिनसे आपको क्या मिलता है सर? कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ठीक है। बताओ भाई क्या भिजवा दूं घर पर? मक्का, ये गेहूं है, है ना, ये चावल हैं, ये आलू हैं, गन्ना है ना। चलो भाई फटाफट से, अगर मुसीबत है तो मुस्कुरा के चल, आंधियों के पैरों के तले मंजिल भी, क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया। चलिए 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 सर आगे बढ़ते हैं। हिरण, चीता, फीताकृमि का क्रम से उचित क्रम क्या होगा sir? The proper order of the deer, ठीक है, टाइगर और टैपवर्म। तो भाई शाकाहारी है ये, मांसाहारी है, सर्वाहारी, परजीवी, या परजीवी और मांसाहारी सर्वाहारी। तो भाई आंसर क्या बनेगा? तो हिरन तो शाकाहारी है, चीता मांसाहारी है, फीताकृमि कैसा है? परजीवी, है ना।
यही बनेगा भाई आपका सर्वाहारी, ये सर्वाहारी हो जाए परजीवी है, सही है। तो आंसर क्या लगाएंगे बेटा हम लोग, ये लगा लेंगे, A is the right answer. ठीक है, क्या आंसर बन गया बेटा हमारा, A is the right answer बन जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आज लगता है भाई हमारा वन थाउजेंड प्लस होगा, बिल्कुल होगा भाई आप लोगों के प्यार सपोर्ट से। ठीक है, तो देख रहे हो आप लोग, ये रहे भाई साहब शाकाहारी और ये रहे मांसाहारी। और बात कर रहे हैं हम लोग इसकी, किसकी, फीताकृमि। तो भाई ये फीताकृमि क्या एक परजीवी होता है सर। कीड़ों में प्लेट आपके जो होते हैं ना, पेट में जो कीड़े हो जाते हैं, देखा होगा आपने, उस पर ये क्या करता है, अपने आप को पालता है, इसलिए क्या कहते हैं इसको, परजीवी कहते हैं। जैसे कीड़े होते हैं ये, जिन्हें टैप वॉर्म के रूप में जाना जाता है। ठीक है, और ये शरीर में कई समान इकाइयाँ होती हैं सर, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, आपका प्रोगोलाइटिस के रूप में भी जाना जाता है। ये देखोगे तो आप ऐसे होते हैं, ये देखो इस तरह के कीड़े होते हैं, ये पेट में निकलते हैं। ठीक है, बच्चों के खासकर ये हो जाते हैं सर, अगर ध्यान दिया हो आप लोगों ने तो ऐसा देखने को मिल जाएगा। तनवीर जी कह रहे हैं सर कब से सुपर टेट का स्टार्ट होगा प्राइमरी का? ठीक है तनवीर, मैं आपको बहुत जल्द ये बैच आपको बता दूंगा कि सुपर टेट हमारा कब से शुरू हो रहा है। ठीक है सर, साइंस की एनसीईआरटी करवा दो, सेशन नहीं मिला है, बिल्कुल करवा देंगे, टेंशन मत लो बेटा। आप लोग सेशन को बस लाइक और शेयर करो भाई, सारे बच्चे सेशन को लाइक एंड शेयर करते हैं भाई जल्दी से। आगे बढ़ते हैं सर, चावल और गेहूं से प्राप्त होता है स्टार्च, तो भाई आपका वो प्रोटीन का है, वसा अम्ल, शर्करा या फिर ग्लाइकोजन। क्या आंसर बनेगा भाई यहाँ पर बच्चों बताओ? ठीक है, तो रिंकी कुमारी बताइए आंसर क्या बनेगा बेटा आपका यहाँ पर? तो बेटा आंसर बन जाएगा आपका यहाँ पर सी, शर्करा के रूप में मिलता है आपका। चावल और गेहूं से प्राप्त जो स्टार्च होता है वो शर्करा के का बहुलक होता है। तो भाई शक्कर है, शर्करा या चीनी की बात करें तो ये क्या है, क्रिस्टलीय खाद्य पदार्थों हैं जिसमें मुख्यतः आपके सुक्रोज, लैक्टोज और फ्रैक्टोज की उपस्थिति होती है। और मानव में स्वाद ग्रंथियां जो होती हैं वो मस्तिष्क को इसका स्वाद मीठा बताती हैं। आपने देखा होगा चीनी शर्करा जो होता है वो मीठा होता है। और चीनी तो आपको पता है सर किससे मिलती है, गन्ने से मिलती है, ईख जैसे बोलते हैं आप, अगर देखा हो आप लोगों ने, देखा ही होगा मोस्टली तो, ठीक है, तो गन्ने से प्राप्त होती है भाई ईख आपको। ठीक है, अगर देखोगे तो भाई आपका इस तरह से, अगर मैं डाल रखा हूँ तो देखो ये रहा गन्ना, ये देख सकते हैं आप गन्ने को। ठीक है, समझ में आ गया बेटा, समझ में आ गया? तो भाई जल्दी समझ में आ गया है तो सेशन को फटाफट से लाइक और शेयर कर दो भाई जल्दी से, बहुत ही जल्दी। ठीक है सर, उत्तराखंड की टेट की भी क्लास चल रही है, बिल्कुल बेटा उत्तराखंड का भी ये एग्जाम आपके इंपॉर्टेंट है आपके लिए। दूध और दूध उत्पादों में मुख्यतः पाया जाता है क्या?
तो भाई आपका खनिज, प्रोटीन और विटामिन पाया जाता है, या वसा, कैल्शियम और फास्फोरस, या फिर कार्बोहाइड्रेट और खनिज और वसा, या फिर खनिज, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन। बताइए भाई, दूध और दूध से बने उत्पादों में मुख्यतः क्या पाया जाता है? Mainly found in milk and milk products. क्या मिलता है भाई आपको, बताइए जरा। सर राजस्थान से D L Ed two exam दिया, फॉर्म दिया गया का बिल्कुल सकते हो भाई, क्यों नहीं कर सकते? तो भाई यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा बेटा, बी आंसर। देखो भाई कैल्शियम का नाम आता है, वसा होता है, फास्फोरस, ऑप्शन बी जो है आपका वो मिलेगा। क्योंकि सर कहते हैं कि दूध पीने से हड्डियां मजबूत होती हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है, कैल्शियम होता है, इसीलिए हड्डियां क्या होती हैं बेटा, मजबूत होती हैं। गांव में देखा होगा दूध आपका घर का लोग पीते हैं, है ना। शहर में तो सर पॉलीथीन वाला दूध होता है, ठीक है, और उसका होना ना होना एक बराबर है, ठीक है, केमिकल वाला दूध है, ठीक है। इतना दूध भाई साहब गाँव में नहीं जितना दूध शहर में मिल जाएगा आपको। आज अगर आपको प्रोग्राम करना हो और आपको 100 लीटर दूध की आवश्यकता हो तो 100 लीटर दूध आपको सिटी में मिल जाएगा, लेकिन गांव में नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ मिलावट नहीं है। वहाँ ख़त्म तो ख़त्म, वहाँ कहाँ से मिलाएं भाई? क्यों, सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं? सर सी टी टी बैच की फ़ीस क्या है बेटा? टी टी बैच की जो फीस है वो अठारह सौ रुपये है। अगर आप Y one eight four code लगाओगे तो बेटा अठारह सौ रुपये में आपको ये बैच मिल जाएगा, यूपी टेट का और ctet का भी, ठीक है। <clears throat> चुलबुल मैं भी कह रहा हूँ कि यार आप वन थाउजेंड प्लस होना चाहिए, ठीक है। मुझे लगता है बच्चे कह रहे हैं सर वन थाउजेंड नहीं, हम सीधा आपके फिफ्टीन हंड्रेड प्लस करवाएंगे। क्यों भाई, ऐसा ही ऐसा मूड है क्या? हैं, जल्दी बताओ, जल्दी आओ सच, टाइम होता जा रहा है हमारा। हमारे देश में दुग्ध उत्पादन के लिए मुख्यतः क्या होता है भाई, पशुपालन किया जाता है, और पशुपालन में हम लोग गाय और भैंस का पशुपालन करते हैं सर, ठीक है। गाय और भैंस का पशुपालन किया जाता है और वहीं से हमें क्या मिलता है भाई, दूध प्राप्त होता है, ठीक है। और दूध में आपको देखोगे आप तो कैल्शियम प्राप्त होता है, दूध, प्रोटीन, कैल्शियम, राइबोफ्लेविन या विटामिन बी टू युक्त होता है आपका, ठीक है। चुलबुल सही कहा आपने सर, बिल्कुल। मैं यही तो ये चाहता हूँ, मुझे लग रहा है बच्चा इतना तो ज़रूर करेगा यार हमारे लिए, ठीक है बच्चों। चलिए सर आप बहुत अच्छे से समझाते हैं रूबी कुमारी, धन्यवाद रूबी जी, बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है। लेकिन बच्चों मैं आपसे यही चाहूँगा कि सारे बच्चे हमारे साथ सेशन को एंड तक देखा करें यार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सर। ये देखिए भाई, ये दूध है, है ना। दूध निकालने के लिए मशीनें आ गई हैं वैसे, लेकिन बहुत से लोगों को दूध निकालना भी आता होगा, ठीक है। यार मैं रहा तो मैं भी गांव में हूँ, लेकिन मुझे <laughs> कभी सीखा नहीं, ठीक है, काम नहीं पड़ पाया, ठीक है।
तो भाई गांव का दूध बिल्कुल शुद्ध मिलेगा, दूध पीना भी चाहिए भाई, रात को सोते समय एक गिलास दूध जरूर पिया करें, शुद्ध दूध, ठीक है। चलिए चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे शरीर में किन विटामिनों का संश्लेषण होता है? भाई विटामिन को लेकर के ध्यान रखना बेटा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आता है। अब क्वेश्चन किस तरीके का आता है ये डिपेंड करता है, क्वेश्चन किस तरीके का आएगा ये डिपेंड करेगा, लेकिन विटामिन को लेकर के आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आता है। अब मैं क्वेश्चन कराने वाला हूं अब कि विटामिन पर बेस्ड क्वेश्चन किस किस तरीके से आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है, किस किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं विटामिन को लेकर के। तो यहाँ पूछा गया है पहले विच विटामिन आर, ठीक है, क्या होता है सर, संश्लेषण होता है तो विटामिन डी और के का होता है, या फिर आपका विटामिन और ए और सी का होता है, या फिर आपका विटामिन बी और सी का होता है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या आंसर बनेगा भाई आपका, बताइए जरा फटाफट से। ए आंसर होगा या बी होगा या फिर सी बनेगा? तो भाई यहाँ पे आंसर बेटा बनेगा आपका, ध्यान रखिए फटाफट से लगाओ, विटामिन डी और के। विटामिन डी और के दो बेटा ऐसी विटामिन है, ठीक है, जिनसे आपका विटामिनों का क्या होता है, संश्लेषण होता है। तो ऑप्शन जो है हम क्या लगाएंगे, D is the, A is the right answer. ज्यादातर देखा जाए सर आपका तो विटामिन को अगर देखा जाए हम लोग, ठीक है, तो विटामिन की कमी से जो रोग होते हैं उन पर बात करेंगे। विटामिन के केमिकल्स नेम होते हैं उन पर क्वेश्चन बन जाता है कि कौन कौन से विटामिन के केमिकल नेम्स हैं, ठीक है। और विटामिन छह प्रकार के होते हैं अगर देखा जाए तो भाई, विटामिन ए है, विटामिन बी है, विटामिन सी है, विटामिन डी है, ठीक है, और विटामिन ई एंड विटामिन के है, ठीक। ये आपकी कितनी टाइप की विटामिन है, छह टाइप की विटामिन है। अच्छा, एक चीज में आती है सर कि भाई वाटर में घुलने वाली विटामिन कौन सा कौन सी है, तो भाई बी सी, विटामिन बी और विटामिन सी पानी में घुलनशील है। और इसके अलावा जो विटामिन बची है आपकी यानी कैडा, ये कैसी है, हाँ विटामिन में आपकी जल में क्या है, अघुलनशील है, लेकिन सर वसा में ये क्या है, घुलनशील है। ये आपकी जल में क्या है, घुलनशील है, विटामिन बी और विटामिन सी, ठीक है। तो यानी कि जो जल में घुलनशील विटामिन है उनको याद रखिएगा, ठीक है, कौन सी, विटामिन बी और विटामिन सी। और जो वसा में घुलनशील हैं यानी कि जल में आपकी अघुलनशील आपकी घुलनशील हैं, वो कौन सी है, आपकी कैडा। ये आप नाम इसका याद रख सकते हो भाई अपने तरीके से, ठीक है, ये आपका नाम इसमें याद रखा जा सकता है बड़ी आसानी से। तो ये आपका आंसर बनेगा आपका। अब देखिए आप नीचे आपको मैं बताया गया है यहाँ पर कि कौन सी विटामिन से किस टाइप का, कौन सी विटामिन से किस टाइप का रोग हो सकता है और उसका क्या जिस कमी है उसको, ठीक है भाई। देखो यहाँ पे हमारे नवीन सर आए हैं और ये कुछ हमें खिलाना चाह रहे हैं। लो भाई, वाह वाह, मीठा मुंह करा रहे हैं।
ढाई बजे तक है,
भाई यार ढाई बजे किसी ने मेरी क्लास दो बजे से लगी हुई है, बताओ।
करवाया नहीं अभी
कहाँ हुआ, दो बजे लगी हुई है उसमें।
ठीक है भाई, जरा सर आ गए थे। अरे खान सर देखो भाई, खान सर आ गए हमारे साथ और नवनीत सर भी हैं। तो एक बार ये जो बहुत ही मिलने के उत्सुक थे आप लोगों से, तो मिलवा देते हैं आपसे एक बार, क्योंकि नवनीत सर अभी गए थे आपके साथ होकर के। और भाई यहाँ पर अब वन थाउजेंड प्लस होना चाहिए, ठीक है, साढ़े नौ सौ चल रहा है।
एक बार सभी लोग जो है सेशन को शेयर कर दीजिए और भाई अगले क्लास के लिए तैयार रहना।
हम्म, खान सर आ गए हमारे।
हाँ
और खान सर के बाद पाँच बजे मैं लेकर आऊँगा एसएसटी।
हाँ सर, एस एस टी बच्चे डिमांड कर रहे हैं अभी।
तो एसएसटी की क्लास चल रही, बच्चों को अभी पता नहीं, दरअसल तीन बजे होती थी पहले सर क्लास, अभी टाइमिंग बदल गई है
हम्म
टाइमिंग चेंज हो गई है, पाँच हो गई है।
तो पाँच बजे हो गई। एक बार सभी लोग पहले शेयर तो करिए सेशन को।
सर अकेले अकेले नहीं बेटा, आपको ही मिलेगा। <laughs> आप आओ।
चाहिए क्या? अभी दिलवाता हूँ, आओ जल्दी फटाफट लेके बैठा हुआ हूँ पूरा डब्बा। ऐसे ही मत जानते हो आप, थोड़ा सा मैं मीठा ज़्यादा पसंद करता हूँ। मधुरम प्रियम, मैं मधुर चीज़ को बहुत प्रिय करता हूँ, बहुत प्यार करता हूँ, खाता भी हूँ और खिलाता भी हूँ,
इंग्लिश की क्लास कब होगी? ढाई बजे।
तो चिंता ना करें आप लोग।
कर देते हैं, आप बताओ, कर दें?
हाँ अभी एक काम करो, आज रहने, आज दो बजे कर दो, कल से कर दो, फिर बच्चों को बता दूंगा मैं, ठीक है ना? फिर डेढ़ डेढ़ घंटे कर देंगे सर, ठीक है।
चलो तो सर क्लास कंटिन्यू करिए।
ठीक है सर, धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया सर आप लोगों का।
ठीक है सर,
तो भाई अभी हम क्लास अपनी ओवर कर रहे हैं और आपकी क्लास अभी इस खान सर की होगी इंग्लिश वाली, ठीक है। और कल से फिर आपकी क्लास का टाइम जो है सर आपको को अपडेट कर देंगे, ठीक है। टाइम आपका क्लास की टाइमिंग क्या हो रहेगी उनकी, ठीक है। तो भाई सारे बच्चे देख लो आप एक बार। तो इसको बेटा मैं यहाँ से शुरू करूंगा, आप देखिए ये आपकी विटामिन है, इनके के क्या क्या रोग होते हैं इनसे, और कौन कौन से विटामिन के आपके कैरेक्टरिस्टिक लक्षण हैं और उनका क्या सोर्स ऑफ विटामिन है, ये सारी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा अब नेक्स्ट क्लास में, ठीक है बेटा। <laughs> गोलू मोलू, ठीक है नवनीत सर, हिंदी वाले सर हमारे वाले गोलू मोलू हैं, नो डाउट इसमें, ठीक है। चलिए चलिए सर, तो भाई अभी कोई बच्चे जाएगा नहीं, इंग्लिश सर की क्लास है, सारे बच्चे आएंगे वहाँ पर खान सर की क्लास लेने के लिए, और मैं आपसे कल मिलूंगा, इसको स्टार्ट करेंगे यहाँ से, ठीक है। चलिए bye bye, take care, thank you class, जय हिंद, जय भारत।
स्ट्रीम कर देंगे सर।